आपने चिकन तो कई तरह का खाया होगा लेकिन यार आज जो मैं रेसिपी आपको शेयर करने वाला हूँ काफी यूनीक रेसिपी है और काफी अच्छी रेसिपी है इसमें आपके ज्यादा मसाले बगेरा नहीं लगने वाले है फिर भी आपकी जो डिश होगी न यार लाजब आप डिश आपकी बनने वाली है तो आप देखिए मैं आपको बताने वाला हूँ साही चिकन करी किस तरीके से आप प्रिपेर कर सकते हैं वो भी हूम में और काफी अच्छी होने वाली है चिकन करी तो आपको इस वीडियो के अंदर सब को शेयर कर दूंगा इस रेसिपी के कुछ और दंग के पत्तेलिए हैं और कुछ लेसुन की कलिया तो यह सारे मसाले आपको ले लेने हैं आप क्षड़े मसालों की तो यह पे आपको लाल मिर्च लेनीा थाभешा लेना है और आपको थौड़ा साव difad hned अब काली मिरच लेनी तो अप यह आपको अच्छी तरी बारिक कर लेना ताकि इसके बीज बगेरा रहे नहीं लाल मिर्च के यहां पर आपको एक ध्यान रखने वाली बात है जो आपको रेसिपी को तयार करना है तो आपको सिलवटने के उपर अगर आप ज्यादा मसाले को प्रिफर करेंगे तो ज्यादा बैथरी टेस्ट आपको मि देखेंगे आपकी जो ग्रेवी तयार होगी काफी अच्छी तयार हो जाएकि इनकी हल्प से तो गाइज अभी आप देख सकते हैं इसे पिस्ता हुआ तो इसे अच्छी तरीके से आपको पीसना है धीर में धीमा धीमा ताकि यह काफी बारीक हो सके जिसे की छिलके बगेर इसके बचे नहीं तैन आपको नेक्स प्रोसेस आता है आपको प्याज को भी पीसना है अच्छी तरीके से आप चाहें तो ग्राइंड भी कर सकते हैं यार यह आपकी चॉइस है लेकिन सिल्वटने के उपर एक अलगी टेस्ट लहता है इस बज़े से मैं सिल्वटने के उप पर ही इसे करोंगा गाइस अब आपको चिकन को करना है फ्राइ तो उसके लिए आपको लेना है एक पतीला और उसके अंदर आपको डालना है तेल कम से कम दो टेबल स्पून बड़े वाले आप डाल लेना यहां पर मैंने मस्टर्ड ओल को यूज किया इसका टेस्ट काफी अच्छा होता है और आपको लो फ्लेम के उपर इसे गरम होने देना है और उसके बाद आपको चिकन को फ्राइ करना है तो आप देख सकते हैं मेरा तेल गरम हो गया है अब मैंने यहां पर चिकन को फ्राइ होने के लिए डाल दिया है तो आप वन बाई वन पीसिस को चिकन क के अंदर डाल दीजिए थोड़ा दूर अटके डालिएगा ताकि आपको छीटे ना लगें क्योंकि आपका दुला हुआ चिकन है जो की फ्रेश है वुलकुल तो इसे डालिए पतीले के अंदर पूरा और उसके बाद इसे मिक्स करना है आपको चूले के अंदर जो टेस्ट आ उसके बाद आपको उसी स्टेज के अंदर इसे उतार लेना है क्योंकि आपको फुल पकाना नहीं है अभी सब्जी भी बनना इसकी बाकी है तो इसलिए आप देख सकते हैं पानी छोड़ चुका है चिकन अब मैं इसे उतारता हूं तो आपको दुबारा से दो टेबल आपको यहां पर प्याज को एड कर देना है तो आप देख सकते हैं पे जो मैंने प्याज पीसके रखी है उसे मैंने और अणिसे अपको अपको लगे कि आपकी प्याज फ्राइ हो चुकी है तो आपको यहां पर ग्रीन चिली इसको एड करना है जो कि मैंने चॉप करके रखी हूई थी अब आप यहां पर एड कर दीजिए और इनको भी साथ में आप फ्राइ कीजिए देन गाइज आपको यहां पर कुछ ज तो इनने भी एड करके आप इनमें चला देना जिसे कि यह भी फ्राइ हो जाए नेक्स्ट प्रोसेस के अंदर आपको टमाटर को एड कर देना है तो आप यहां पर टमाटर डाल दीजिए काफी बारीक पीसा था यार मिये मैंने तो जितना बारीक आप हो सके टमाटर वगेर काफी अच्छा फ्लेवर आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा अब जब आपका ग्रेवी पूरी तरीके से भुन जाए सारे इंग्रीडियंट्स फिर आपको यहां पर रेड चिली को एड करना है रेड चिली आप यहां पर देख सकते हैं यह भी मैंने सिलवटने सुंगने में ही पता चल रहा है क्या मस्त ग्रेवी तयार हो रही है अब यह ग्रेवी जब तक आपकी तयार हो रही है आप इसे एंड स्टेज तक तयार करना जब तक आपको ना लगे कि यार बुनने वाली एक खुसबू आ रही है तो गाइस अब आप इसे तयार होने देख सकते हैं क्या धुहा निकल रहा है अब मैंने इसके अंदर चिकन को एड़ कर दिया है अब आप यहां पर देख सकते हैं चिकन भी मैंने एड़ किया है और थोड़ा सा वाटर भी एड़ किया है लगबग आपको दो गिलास के आसपास वाटर एड़ करना है इसके अंदर एक आपको ये डिश काफी बहतरीन होती है आप इसे जब चखेंगे न तो आपको ये काफी classic डिश देखने के लिए मिल जाएगी और ये एक saih chicken मतलब saghी chicken ही आपको बनके मिलने वाला है आपको काफी बहतरीन आपको यहाँ पर टेस्ट देखने के लिए मिल जाएगा, मसाले आपके मैच काफी अच्छी तरीके से हो जाएगे, तो ये आपको ध्यान रखना है, लो फिलिम के उपर आप इसे पकाना जिस तरीके से चूले में हलकी हलकी आग चलती है, आप देखिए, ये चिकन आपका बनके प्रिपेर हो च तक ये आच चुका है, इसके बाद बस आप इसे थोड़ा सा इसका जो पानी है, इसे थोड़ा सूखने दीजिए, देन आप देखेंगे कि यहाँ पर आपका चिकन पूरी तरीके से बनके तयार हो जाएगा, तो अब आपको इसमें मसाला एड़ कर देना है, आप ग्रेवी अगर आपको पसंद है तो आप एड़ भी कर सकते हैं या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे एड़ करेंगे तो एक खुश्बू आपको अलगी देखने के लिए मिल जाएगी, यह मेरी चिकन करी पूरी बनके तयार हो चुकी है, आप देख सकते ह आपको यहाँ पर फ्लेवर खुश्बू देखने के लिए मिल जाती है, अब आप देखिए है काफी मस्त चिकन बना है, और साथ में आप देखेंगे यहाँ पर जब मैं आपको इसे तोड़ के दिखाऊंगा, काफी सॉफ्ट है यह, मैंने इसे खा के भी देखा है, काफी बेहतरीन लगा मुझे, क्योंकि बीच बीच में मैंने इसे चेक भी किया कितना गला, कितना नहीं गला, अब आप देखिए, मैं आपको इसका एक सॉफ्टनेस का टेस्ट करके दिखाता हूँ, कि कितना सॉफ्ट मेरा चिकन यहाँ पर बनाया है, आप देखिए, आप हाथ म